प्रवासी राजस्थानियों को राज्य की सीमा में प्रवेश नहीं देने की याचिका पर मंगलवार को सुनवाई हुई। इसमें Rajasthan हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को नोटिस जारी कर 24 घंटे में जवाब मांगा है। जस्टिस संगीत लोढ़ा और जस्टिस रामेश्वर व्यास की खंडपीठ में याचिकाकर्ता हरि सिंह राजपुरोहित की ओर से दायर जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता पंकज शर्मा ने बताया कि ई पास दिखाने पर बॉर्डर में प्रवेश दिया जा रहा है और इस पर याचिकाकर्ता के अधिवक्ता ने कहा है कि ये याचिका उन श्रमिकों के लिए दायर की गई है जिनके पास ना तो एंड्रॉयड फोन है और न ही खुद की गाड़ी। वे फोन लेकर ई पास कैसे बनाएँ? इसके बाद हाईकोर्ट खंडपीठ ने राज्य सरकार को नोटिस जारी करते हुए 24 घंटे में जवाब पेश करने के आदेश देने के साथ ही मामले की सुनवाई 15 मई को रखी है।
सरकार ने 30 अप्रैल से बस के द्वारा परिवहन और 2 मई से ट्रेन के द्वारा परिवहन की अनुमति दे दी, परंतु उसके बावजूद भी 11 दिन में न तो Rajasthan सरकार ने कोई अंतर्राज्यीय बस सेवा शुरू की उन लोगों को लाने में, एवं न ही रेल मंत्रालय से अभी तक रिक्वेस्ट की है कि उन्हें ट्रेनों की जरूरत है उन श्रमिकों को घर तक लाने के लिए। 2 तारीख से 11 तारीख तक Rajasthan सरकार की तरफ से कोई भी ट्रेन कर्नाटका, महाराष्ट्र और गुजरात से रवाना नहीं।